हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। आज के अपने इस वीडियो में हम बात करेंगे रक्षा मंत्रालय AFT के कामकाज में हस्तक्षेप कर रहा है, ये कहना है AFT बार एसोसिएशन का। और ऐसा कहते हुए उन्होंने रक्षा सचिव के खिलाफ अवमानना कार्यवाही की मांग को लेकर AFT को लिखा है पत्र। देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट बात है। आप सभी को पता है कि पिछले कुछ दिनों में AFT चंडीगढ़ के बहुत से ऐसे फैसले हैं जिन पर यहाँ पर पीफा या मैं कहूँ रक्षा मंत्रालय की तरफ से कुंडली मार के बैठे गए हैं, लेकिन उन पर कोई भी निस्तारण नहीं किया जा रहा है। बार बार AFT ने बोला है कि देखिए आप न्याय दीजिए, कई बार एक केस की सुनवाई हुई, बार बार रिव्यू पिटीशन हो रहा है, लेकिन कुछ उस पर क्लियरिटी नहीं आ रही है। कुछ जजमेंट्स तो 2016 के हैं, लेकिन अभी तक भी वो पूरी तरह से कंप्लीट नहीं किए गए हैं, कंप्लाइंस नहीं किया गया उनका। तो देखिए, ऐसा देखते हुए अब जब बिल्कुल पानी सर से ऊपर चला गया तो AFT बार एसोसिएशन ने माननीय CJI को पत्र लिखकर अवमानना कार्रवाई की मांग की है। देखिए, एक काफ़ी बड़ा लेटर है, पूरी की पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। आप यहां पर देख सकते हैं, AFT bar association writes to CJI alleging that defence ministry is interfering with functioning of armed forces tribunal. यहाँ पर देखिए, उन्होंने बताया, लिखा CJI DY चंद्रचूड जी को एंड उनसे अर्ज किया to take cognizance of contemptuous actions and direct interference by the defence secretary and other officers of the Union Ministry of Defence in the functioning of AFT। यानी जो AFT की फंक्शनिंग है उसमें वो हस्तक्षेप कर रहे हैं और उनसे बोला CJI से, देखिए आप इसमें स्वतः संज्ञान लें। विशेष रूप से 3 अगस्त के पत्र में रक्षा सचिव द्वारा जुलाई में AFT की प्रधान पीठ को संबोधित चौंकाने वाले अपमानजनक कम्युनिकेशन पर प्रकाश डाला गया, जिसके बारे में एसोसिएशन ने कहा था कि यह AFT द्वारा न्याय प्रशासन में हस्तक्षेप के समान है। देखिए, उन्होंने बताया कि AFT प्रिंसिपल बेंच से 28 जुलाई को शाम 5 बजे तक अपनी टिप्पणी और इनपुट प्रस्तुत करने का भी अनुरोध किया गया था रक्षा सचिव के द्वारा। रक्षा सचिव की ओर से वेतन या पेंशन मामलों पर AFT चंडीगढ़ के हालिया फैसलों और उसके विश्लेषण पर एक रिपोर्ट तैयार की गई थी।
देखिए, उन्होंने बोला था कि हम रक्षा सचिव द्वारा न्यायिक निकाय को निर्देश और आदेश पारित करने या AFT को रक्षा मंत्रालय के तहत एक विभाग के रूप में मानने का कड़ा विरोध करते हैं और आपत्ति करते हैं, जबकि वास्तव में इसका मतलब न्याय प्रदान करने के लिए संसद के एक अधिनियम द्वारा शासित एक स्वतंत्र वैधानिक न्यायाधिकरण है, जिसमें देखिए जितने भी सर्विंग हैं और सर्विंग नॉन सर्विंग हैं या उनके फैमिली मेंबर्स हैं, उन सभी की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है। एसोसिएशन के जो अध्यक्ष हैं आर एस पंघाल जी और सचिव अजय श्योरन जी ने हस्ताक्षर कर ये यहाँ पर लेटर भेजा है और बताया है कि अंतरात्मा को झकझोर दिया है बार की और कानूनी समुदाय के सदस्यों ने बेचैनी पैदा कर दी है। एसोसिएशन ने भारत के मुख्य न्यायाधीश से पत्र को एक याचिका के रूप में मानने और मुद्दे पर स्वतः संज्ञान लेने का आग्रह किया है। देखिए, एक बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर यह जानकारी दी गई है ताकि AFT के न्यायिक कामकाज में सीधे हस्तक्षेप के लिए रक्षा मंत्रालय अधिकारी के खिलाफ उचित कार्यवाही की जा सके। उन्होंने देखिए ये भी बताया, यह कम्युनिकेशन जो उन्होंने ऐसा बोला है कि आप देखिए 28 तारीख के शाम के 5 बजे तक हमें रिपोर्ट दीजिए, ये अपने आप में एक पूरी तरह से अवमाननापूर्ण है, अवैध है, अनैतिक है और न्यायपालिका की स्वतंत्रता के बुनियादी सिद्धांत जो हैं उनका उल्लंघन करती है। उन्होंने बताया कि निपटने वाली न्यायिक संस्था से निर्णय विश्लेषण की मांग करने वाले रक्षा मंत्रालय के संचार को लक्ष्मण रेखा का उल्लंघन करार दिया जाता है। एसोसिएशन ने कहा कि यह अदालत को धमकाने के समान है जिसे हल्के में नहीं लिया जा सकता है। रक्षा सचिव द्वारा इस तरह की रिपोर्ट मांगने जाने पर आपत्ति जताई, जैसे कि ट्रिब्यूनल उनके अधीन काम करने वाला एक विभाग है। और देखिए, खासकर जब सचिव सभी मामलों में AFT के समीक्षक वादी हैं, यानी लिटिगेशंस हैं। अगर हम बात करें कि देखिए कोई भी AFT में जजमेंट जाता है तो उसमें रेस्पोंडेंट्स कौन होता है? Union of India, ministry of defence, defence secretary, ये सब उसमें जो है मेनली रेस्पोंडेंट्स होते हैं। तो ऐसे में उनके द्वारा एनालिसिस और रिपोर्ट मांगना अपने आप में एक पूरे कानून प्रक्रिया का उल्लंघन बताया गया है। एसोसिएशन ने यह भी नोट किया कि AFT की चंडीगढ़ बेंच सभी AFT के बीच सबसे बड़ी और व्यस्ततम बेंच है, जिसमें उच्चतम निपटान दर और कैसलोइड है, यानी वहां पर जो है बहुत ज़्यादा लोड है। संबंधित अधिकारियों ने कहा कि इसके फैसलों को अक्सर उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय ने बरकरार रखा है। जो AFT चंडीगढ़ ने फैसले दिए हैं उनको रिव्यू पिटीशन या एसएलपी के आधार पर जब डाला गया तो देखिए माननीय हाई कोर्ट और माननीय सुप्रीम कोर्ट ने भी बरकरार रखा है, जिससे रक्षा मंत्रालय के कुछ अधिकारियों को परेशानी हो रही है। AFT पीठ को अपील आवेदनों की नासमझ फाइलिंग के रूप में, यानी बार बार जो आदेश आते हैं उस पर filing filing again filing SLPs वगैरह डालते रहते हैं, तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। रक्षा मंत्रालय का ऐसा रवैया नया नहीं है। उन्होंने देखिए पहले भी कई ऐसे फैसले बताए हैं जब उन्होंने इस टाइप की बातें की है।
एसोसिएशन ने कहा, इसके अलावा हाल के महीनों में बड़े पैमाने पर अपील दायर करने और AFT के आदेशों का अनुपालन न करने में भी मीडिया और सोशल मीडिया में भी ध्यान आकर्षित किया गया है। रक्षा मंत्रालय के अधिकारी सरकारी मुकदमेबाजी कम करने के प्रधानमंत्री और कानून मंत्रालय के आश्वासन के विपरीत काम कर रहे हैं। देखिए, जो हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री जी हैं और जो कानून मंत्रालय, उनका कहना है कि देखिए जो कानून है वो अपना काम कर रहा है, अगर हम बार बार याचिका पर याचिका डालते रहेंगे तो देखिए जो कोर्ट का प्रोसेस है, कोर्ट का टाइम है, वो खत्म हो जाएगा और हमारे पेंडिंग केसेस की सूची जो है बढ़ती जाएगी। देखिए कल सुप्रीम कोर्ट ने भी ये अहम टिप्पणी की थी कि देखिए केंद्र सरकार को उन्होंने बोला था कि देखिए आप जो है याचिका पर याचिका डाल रहे हैं जिससे कोर्ट का टाइम बर्बाद हो रहा है। तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। हम देखते हैं देखिए अब जो लेटर भेजा गया वो लेटर क्या कहता है। अब चलते हैं उस लेटर की तरफ। देखिए ये है वो letter armed forces tribunal Chandigarh bench bar association का 3 अगस्त 2023 का, जो भेजा गया है honourable doctor justice D Y चंद्रचूड, chief justice of India, supreme court. यहाँ पर देखिए, regarding intimation of contempt proceedings against the defence secretary for direct interference in the administration of justice and judicial functioning of the Armed Forces Tribunal by way of his letter dated जो 28 जुलाई का है, non implementation of judicial orders and deliberate denial of financial support for staff and smooth functioning of the tribunal. देखिए वो सारी बातें जो मैंने आपको हिंदी में पढ़ के दिखाई हैं वो सारी की सारी जानकारी यहाँ पर देखिए केसों का हवाला दिया गया और बताया गया है कि देखिए इस टाइप से हो रहा है यहाँ पर और इस टाइप से मांगना। It is stated that Defence Secretary has directed that a report to be prepared on the recent AFT Chandigarh decisions on pay and pension matters. यानी AFT Chandigarh ने जो भी पे और पेंशन मैटर्स पर डिसीजन दिए हैं उनका एनालिसिस की एक रिपोर्ट हमें आज शाम के 5 बजे तक भेजिए और अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। और ये कह सकते हैं कि जो हमारा पूरा न्याय की ढांचा है उस पर एक सीधा सीधा प्रहार है। देखिए यहाँ पर हवाला, honourable supreme court had convicted the secretary concerned for criminal contempt for sending communication to this income tax appellate tribunal and interfering with the judicial function of the tribunal. यानी जो ये न्यायिक प्रक्रिया है ऐसा करने के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने एक बार सचिव के ऊपर कार्रवाई की थी और उनको कन्विक्ट भी किया था। We strongly protest and object to the defence secretary passing directions and orders to a judicial body और treating the AFT as a department under MOD. यहाँ पर देखिए बताया गया कि हम उसका पूरी तरह से खिलाफ हैं। We must observe and express our displeasure at the manner in which appellants have been filing appeals against grant of disability pensions, even where the legal issue is settled. तो कि बहुत सारे ऐसे केसेस हैं और पूरा का पूरा आप यहाँ पर देख सकते हैं, पिछले जो भी केसेस हैं उनका हवाला दिया गया। मैं आपके सामने पढ़ूंगा तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर देखिए ये सब कुछ सिंपल है। आप देख सकते हैं कि ये जो है, I have seen the files Ministry of Defence is opposing the move of the leave the control of AFT। और यहाँ पर आप लास्ट में फाइनली साइन देख सकते हैं, आर एस पंघाल जी जो प्रेसिडेंट हैं और अजय सेरोन जी जो सेक्रेटरी हैं। Honourable chairperson armed forces tribunal principal bench, honourable judicial member cum head of department armed forces tribunal रक्षा मंत्री जी, लॉ एंड जस्टिस मिनिस्टर को, president supreme court bar association को भेजा गया है ये, और president Punjab and Haryana high court bar association को and president armed forces tribunal bar association को भी ये जो है लेटर भेजा गया है इसकी कॉपी। तो देखिए अपने आप में वास्तव में एक बहुत बड़ी बात है कि देखिए जो यहाँ पर आप देख सकते हैं रेस्पोंडेंट्स है, अगर वही फाइल मंगा के एनालिसिस करने लगेगा तो रेस्पोंडेंट्स का पर्पस क्या रह गया। मान लीजिए कि देखिए AFT जो है रक्षा मंत्रालय के अधीन आता है, लेकिन वास्तव में क्या उसके जो जजमेंट्स हैं, क्या जो उसकी जो न्यायिक प्रक्रिया है उसमें हस्तक्षेप करने का अधिकार जो रक्षा सचिव हैं या उनके अधिकारी को है। तो देखिए ये लेटर आगे का दिशा चेंज करने वाला है, बताने वाला है कि क्या होने वाला है। लेकिन आज की स्थिति ये है कि देखिए ये लेटर जो है अपने आप में एक बहुत कुछ बात कह रहा है न्यायिक प्रक्रिया में हस्तक्षेप को लेकर। ये जानकारी अगर आपको पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें। फिर मिलेंगे आपसे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।